Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड आज हम बात करने वाले हैं दो अपडेट को लेकर जो कि आपकी आ रही है सेम कंपनी की तरफ से infosys. यहाँ पर हम बात करेंगे infosys Pending Offer Letter के बारे में और यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे Infosys 6 month policy cooling period. Okay, तो वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगर आप लोग वेट कर रहे हो ऑफर लेटर ऑनबोर्डिंग ज्वाइनिंग का from the Infosys team, then please watch video till the end because I will discuss each and every points you should have to know. Okay, so चलिए फिर वीडियो करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले हम लोग यहाँ डिस्कस करते हैं, यहाँ पर आप लोग को मेरे स्क्रीन पर देखने को मिल रहा होगा Infosys limited, it has been identified that you have attended our selection process twice within a span of 6 month which is against against our policy and hence your offer stand null and void. बता दो फ्रेंड, ये मेल बेसिकली किसको आने वाले हैं, जिन लोगों ने infosys का system engineer role within 6 month के अंदर में दो बार अटेम्प्ट किए हैं उन्हीं के पास देखने को आएगा। जिन्होंने भी रिसेंटली में अप्लाई करा है infosys में, मान लो मैंने वीडियो बनाया था हायरिंग के ऊपर में, या फिर ऑब्जर्व या, या फिर आपने कहीं से भी अप्लाई करा होगा। देखो infosys कभी भी अप्लाई नहीं करती, रिजेक्शन नहीं करती अगर आप लोग मल्टीपल टाइम अप्लाई करते हो तो। वो रिजेक्शन करती है अगर आप लोग एग्जाम के बाद, मान लो आप एग्जाम दे चुके हो, उसके बाद आप लोग 6 मंथ के बाद ही आप लोग अटेम्प्ट करना, ठीक है, उसके बाद क्राइटेरिया लागू होता है। बट आप लोग चाहो तो जितनी बार भी कंपनी में अप्लाई कर सकते हो, बट ये जो 6 मंथ का जो क्राइटेरिया होता है फ्रेंड, वो आपका होता है आफ्टर एग्जाम। मान लो कि आफ्टर एग्जाम आप लोगों ने अटेंड करा जनवरी में, ओके, तो वहां पर आपका आप लोग क्या हुआ, आप लोग रिजेक्ट हो गए। तो आप लोगों ने क्या किया, फिर से आप लोगों ने मार्च वाले हायरिंग में अप्लाई कर दिया। आप लोग देखो फिर यहाँ पर 6 मंथ क्राइटेरिया नहीं हुआ है। तो यहाँ पर आप लोगों को मैंने पहले ही बहुत सारे वीडियो से बता चुका हूँ कि infosys जो है 6 मंथ क्राइटेरिया को फॉलो करती है। अगर आप लोग को जानना है तो यूट्यूब पर सर्च करना Pappu career guide Infosys और 6 मंथ पॉलिसी क्राइटेरिया, आप लोगों को मेरे सारे के सारे वीडियोस मिल जाएंगे। इससे पहले भी infosys ने काफी बार रिजेक्शन करा है लोगों को जिन्होंने 6 मंथ के अंदर में ही दो बार एग्जाम अटेम्प्ट किए हों। एक बार एग्जाम अटेम्प्ट किए then it's fine, multiple time apply किए then it's fine, but दो बार exam within six month, within six month of within twice within span of 6 month आप लोग मत करना। चाहे वो एग्जाम दे रहे हो 6 मंथ के अंदर में, चाहे इंटरव्यू दे रहे हो, कंपनी काफी तो फोकस करती है इस चीज को लेकर, बिल्कुल भी हल्के मत लेना, अप्लाई करो, बट हाँ मेक श्योर आप लोग 6 महीने बाद ही आप लोग एग्जाम के लिए बैठो, क्योंकि यहाँ पर कंपनी 6 मंथ का क्राइटेरिया को फॉलो कर रही है। बेसिकली ये जो मेल देखने को आया है फ्रेंड, ये मेरे एक सब्सक्राइबर को देखने को आया है जिन्होंने एससी का जो एग्जाम था, I think उन्होंने लाइक 6 मंथ के अंदर में इन्होंने दोबारा एग्जाम दे रखा था। उनका एग्जाम हुआ था, एग्जाम के बाद उनके पास कोई अपडेट नहीं आया था, they didn't receive any update. Then after they applied, जो पता होगा फ्रेंड आप लोगों को पता होगा, पहले infosys जो है वो अगस्त में भी हायरिंग कर रही थी, सितंबर में भी हायरिंग कर रही थी। हर महीने पहले infosys का जो था सर्वे मेल के थ्रू से हायरिंग आता था, तो इन्होंने वैसे ही किया, मल्टीपल टाइम अप्लाई कर दिया। बट अभी आप लोग देखोगे फ्रेंड, सिस्टम इंजीनियर कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है official from the survey mail. आप लोगों को पता होगा infosys सर्वे मेल के थ्रू से बल्क हायरिंग करती है, ना कि अभी जो करियर के साइड से हायरिंग आ रही है ना, वो आपका बल्क हायरिंग नहीं है, वो केवल शॉर्टलिस्टेड लोगों को ही देखने को आएगा। अगर आप लोग कंपनी का नाम भी अच्छे से पढ़ोगे तो infosys बीपीएम है, ना कि infosys है। तो मेक श्योर आप लोग जो है infosys के सर्वे मेल में जब भी आप लोग अप्लाई कर रहे हो तो 6 मंथ में दो बार दो बार अप्लाई मत करना, क्योंकि अगर आप लोग कर लेते हो, लेट सपोज अगर आप लोग सिलेक्ट हो जाते हो, ठीक है, तो 6 मंथ क्राइटेरिया में अगर आप लोगों ने दो बार आप लोगों ने अप्लाई कर रखा है आफ्टर गेटिंग रिजेक्शन, तो आप लोगों को भारी पड़ेगा।
अब ये सिक्स मंथ क्राइटेरिया कब से लागू होता है? जब आप लोग एग्जाम देते हो उसके बाद से सिक्स मंथ क्राइटेरिया फॉलो हो जाता है। तो बिल्कुल भी हल्के मत नहीं लेना है इसको और ध्यान देना है, ठीक है। अभी जो अभी जो हायरिंग आने वाली है जनवरी फरवरी में सिस्टम इंजीनियर का, उसमें आप लोग बैठ सकते हो, बट विद इन सिक्स मंथ आप लोग बिल्कुल ट्राई मत करना, क्योंकि कंपनी आपको रिजेक्ट कर सकती है। सेकंड बात करते हैं फिर यहाँ पर आप लोग, आप लोग मेरे स्क्रीन पर देख सकते हो, congratulation you have clear the interview round of, of, of receiving the final job offer of the system engineer role. The compensation of the role INR of six three point six lakhs per annum which one year of probation period, the date of allocation to the business unit. एक साल का प्रोबेशन पीरियड है, आपको पता होगा। Please note that this is a conditional job offer subject to your eligibility during the requirement process and your background verification. If uh, if falsification of data is detected during the background verification process, Infosys will revoke the job offer made by made to you. In case of any query you can write to the mail. Okay, बता दो फिर यहाँ पर पेंडिंग लोगों में सभी को देखने को नहीं आया है। मेरे मैंने अभी तक दो सब्सक्राइबरों से बात करा है। एक आपका आई थिंक वो शायद दिल्ली या फिर नोएडा, सॉरी नोएडा लोकेशन से बिलोंग करते हैं, दूसरा और जो बंदा वो कोलकाता से बिलोंग करता है। तो मतलब कि अभी मैंने दो लोगों से बात करा जो लोग को पेंडिंग ऑफ मतलब पेंडिंग थे उन लोग का ऑफर लेटर उनको देखने को आया है और वो बिलोंग करते हैं। तो एक बंदा बिलोंग करता है ट्वेंटी ट्वेंटी टू से, एक बंदा बिलोंग करता है ट्वेंटी ट्वेंटी वन बैच से बिलोंग करता है। तो उनके पास अभी जो है दो ऑफर लेटर देखने को आए हैं from the Infosys team for the, uh, for the batch of twenty twenty one and twenty two for the role of system engineer. तो ये रहा बहुत बड़ी update from the Infosys team. तो ये बातें आप लोग आई थिंक समझ में आ गई होगी। तो इसके अलावा उनमें कुछ डाउट्स रहता है तो आप लोग कमेंट में पूछ सकते हो, बट हम मेक श्योर आप लोग प्लीज दो बार विद इन सिक्स मंथ के स्पैन में दो बार एग्जाम मत लिखना, अलग एग्जाम लिख सकते हो बट सेम रोल, जैसे मान लो सर्वे मेल के थ्रू से ये जितने को भी मेल, ये मेल जितने लोगों को भी देखने को आएगा वो ज़्यादातर सर्वे मेल के थ्रू से जिन्होंने दो बार अप्लाई किया विद इन सिक्स मंथ के अंदर में उन्हीं के पास आएगा। अदर रोल में अप्लाई करते हो तो आई नो कि बहुत सारे लोगों को रिप्लाई नहीं आता, जो भी अदर रिक्रूटमेंट होती है, चाहे प्रोजेक्ट एग्जीक्यूटिव हो, एनालिस्ट हो, टेक्नोलॉजी एसोसिएट एनालिस्ट हो, चाहे जो भी हो, उसमें देखने को आप लोग को नहीं आएगा। बट जो कंपनी infosys जो है सर्वे मेल के से हायरिंग करती है वहाँ पर सिक्स मंथ क्राइटेरिया फॉलो होता है। तो I think that's it for video. Video कैसा लगा आपको कमेंट जरूर बताना, वीडियो देख लियो, लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं दूसरे वीडियो में, टिल देन जय हिंद, जय भारत एंड गुड नाइट।